नमस्कार, myself Mayank Shekhar Mishra, welcome to Swastika Academy online platform and today I am going to teach you Plato's ideal state. तो आइए देखते हैं कि plato ने किस तरह से ideal state का कॉन्सेप्ट दिया, उसकी क्या थ्योरीज थी, उसके क्या फीचर्स हैं और उसके क्या क्रिटिसिज्म है। तो समझने का प्रयास करते हैं plato के ideal state को। तो आइए देखते हैं plato का ideal state क्या कहता है। तो plato के पहले एक ग्रीक फिलोसोफर थे जिनका नाम था पाइथागोरस। plato के पहले एक ग्रीक फिलोसोफर थे जिनका नाम था पाइथागोरस। इन्होंने ह्यूमन नेचर को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया। इन्होंने कहा कि हर एक ह्यूमन के अंदर कोई ना कोई एट्रीब्यूट होता है, उसी से उसका ह्यूमन नेचर बनता है। तो वो एट्रीब्यूट्स क्या हैं? तो किसी के अंदर रीजन है, यानी उसके अंदर रीजनिंग है, उसके अंदर लॉजिक है, उसके अंदर तर्क है। किसी ह्यूमन के पास करेज है, यानी उसके अंदर साहस है। और किसी ह्यूमन के पास appetite है, यानी उसके अंदर डिजायर है, उसके अंदर इच्छा है। तो तीन तरह से ह्यूमन नेचर फॉर्म होता है, रीजन के बेस पर, करेज के बेस पर और appetite के बेस पर। plato ने इसी चीज से प्रभावित होकर के एक थ्योरी दी और कहा कि हर एक ह्यूमन के अंदर ये तीनों में से कोई एक एट्रीब्यूट्स होंगे, चाहे किसी के अंदर रीजन होगा, चाहे किसी के अंदर करेज होगा, चाहे किसी के अंदर appetite होगा। और इसी बेस पर plato अपनी थ्योरी को देंगे। तो आइए उसको समझते हैं कि plato क्या कहते हैं। तो plato ने कहा कि state is a living body, यानी स्टेट जैसे ह्यूमन बॉडी एक लिविंग बॉडी है, वैसे स्टेट भी एक लिविंग बॉडी है। And state represents the same features at large level which an individual represent at small level. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर हमको plato के ideal state को समझना होगा कि एक इंडिविजुअल के लेवल पे जो फीचर होता है, एक व्यक्ति के लेवल पे जो फीचर होता है, वही फीचर बड़ा होकर के स्टेट के फॉर्म में आता है। और ठीक वैसे ही जैसे एक ह्यूमन बीइंग लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक वैसे ही स्टेट भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। इसी थ्योरी के बेस पर उन्होंने कहा कि state is the magnified term of individual, यानी स्टेट क्या है? इंडिविजुअल का मैग्नीफाइड रूप है।
यानी स्टेट, अगर इंडिविजुअल को हम बड़ा कर दें तो वो स्टेट के फॉर्म में आ जाएगा, और अगर स्टेट को हम छोटा कर दें तो वो इंडिविजुअल के फॉर्म में आ जाएगा। यानी स्टेट और इंडिविजुअल के बीच में एक बहुत गहरा संबंध है। और स्टेट को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो it is the magnified of individual, यानी इंडिविजुअल का वो मैग्नीफाइड फॉर्म है। आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं कि क्या plato कहना चाहते हैं। इस स्लाइड में हम इसको इजीली समझ सकते हैं कि plato कैसे अपनी थ्योरी को बनाते हैं। तो हमने देखा कि plato के पहले एक फिलोसोफर थे जिनका नाम था पाइथागोरस। उन्होंने बताया था कि ह्यूमन नेचर में तीन तरह के एट्रीब्यूट्स पाए जाते हैं। कौन-कौन से एट्रीब्यूट्स? तो उन्होंने बताया करेज पाया जाता है, उन्होंने बताया रीजन पाया जाता है, और उन्होंने बताया appetite पाया जाता है। यानी एक रीजन का मतलब जहां पर लॉजिक होगा, और करेज का मतलब जहां पर साहस होगा, appetite का मतलब जहां डिजायर होगा। और हर एक ह्यूमन में इन तीनों में से कोई ना कोई एक एट्रीब्यूट्स होगा ही। तो सबसे पहले plato कहते हैं कि इन तीन एट्रीब्यूट्स में से कोई एक एट्रीब्यूट्स आपको पहचान लेना चाहिए कि आपके अंदर है क्या। यानी आपको पता होना चाहिए कि आपके अंदर कौन सा एट्रीब्यूट्स है। यानी आप में रीजनिंग है, आप में करेज है, या आप में appetite है। यही कहलाता है इंटरनल जस्टिस। इंटरनल जस्टिस का मतलब है कि आपको अपने अंदर के एट्रीब्यूट्स को पहचानने आना चाहिए, आइडेंटिफिकेशन करना चाहिए कि आपके अंदर कौन सा एट्रीब्यूट्स है। क्या आपको लगता है कि आप रीजन के बल पे हैं, या आपको लगता है आप करेज के बल पे हैं, या आपको लगता है आप appetite के बल पे हैं। और फिर जब आपने अपने एट्रीब्यूट्स को पहचान लिया तो एक जैसे एट्रीब्यूट्स के लोग मिलेंगे तो एक क्लास बनेगा। जैसे रीजन वाले एट्रीब्यूट्स वाले लोग मिले और एक क्लास बना, उस क्लास का नाम कहलाया रूलिंग क्लास। ठीक वैसे ही appetite वाले लोग एक जगह मिले और एक क्लास बना और उस क्लास का नाम बना प्रोडक्टिव क्लास। ठीक वैसे ही करेज वाले लोग मिले और एक क्लास बना और वो कहलाया मिलिट्री क्लास या वॉरियर क्लास। यानी आपके एट्रीब्यूट्स के आधार पर ही आपका क्लास डिटरमाइन करता है। जैसा एट्रीब्यूट होगा ठीक वैसा ही आपका क्लास होगा। अगर आपके अंदर लॉजिक है तो आप रूलिंग क्लास में जाओगे, अगर आपके पास करेज है तो आप वॉरियर या मिलिट्री क्लास में जाओगे, यदि आपके पास appetite है तो आप प्रोडक्टिव क्लास में जाओगे। तो देखो आप कि इंडिविजुअल लेवल पे थ्री एट्रीब्यूट्स एंड जब वो बड़े होकर के स्टेट बनते हैं तो थ्री क्लासेस के रूप में दिखाई देते हैं। That's why state is the magnified form of individual, यानी इंडिविजुअल लेवल पे ये एट्रीब्यूट्स और जब वो स्टेट के लेवल पे आए तो क्लास। ये थ्योरी है ideal state की।
यानी हर एक व्यक्ति को, हर एक व्यक्ति को अपने क्ला, अपने एट्रीब्यूट्स को समझना चाहिए कि उसके अंदर करेज है, कि उसके अंदर रीजन है, कि उसके अंदर Appetite है। और जब वो इसी को समझ जाएगा तो वो उसी एट्रीब्यूट्स के आधार पर क्लास को चुनेगा और वो उसका क्लास बनेगा। इस तरह से तीन क्लास मिलकर के स्टेट बनाते हैं। यानी स्टेट के अंदर तीन तरह के क्लास होते हैं। कौन-कौन से क्लास होते हैं? तो रूलिंग क्लास होता है, और कौन से क्लास होते हैं? तो वॉरियर या मिलिट्री क्लास होता है और प्रोडक्टिव क्लास होता है। इन तीन क्लासेस से मिलकर के ही आइडियल स्टेट फॉर्म होता है। और ये किसके बेस पर फॉर्म होता है? तो इंडिविजुअल के एट्रीब्यूट्स के आधार पर। जैसा एट्रीब्यूट्स होगा वैसा ही उसका क्लास होगा। अब आगे समझते हैं कि जब क्लास बन गया तो क्या होगा। सबसे पहले तो हमने देख लिया कि इंडिविजुअल लेवल पे तीन तरह के एट्रीब्यूट्स यानी रीजन, करेज, Appetite, और ये तीन तरह के एट्रीब्यूट्स ही तीन तरह के क्लास, रीजन से बना रूलिंग क्लास, करेज से बना मिलिट्री क्लास या वॉरियर क्लास, और Appetite से बना प्रोडक्टिव क्लास। तो आइए देखते हैं कि अब इसके क्या-क्या फीचर्स हैं इस आइडियल स्टेट के। आई होप ideal state समझ में आ गया होगा। आइडियल स्टेट क्या है? तो इंडिविजुअल का ही मैग्नीफाइड फॉर्म है। कैसे? कि एट्रीब्यूट्स इंडिविजुअल लेवल पे और वही बड़े होकर के स्टेट बनते हैं और वो स्टेट तीन क्लास में डिवाइड होता है। आइए इसके फीचर को समझते हैं। तो आइए देखते हैं आइडियल स्टेट्स के क्या फीचर्स हैं। तो जो फर्स्ट फीचर्स है वो है कि a ruler should be a philosopher, यानी कि यहां पर जो कंसेप्ट आता है वो आता है philosopher-kings का। तो रूलर कैसा होना चाहिए? तो रूलर एक फिलोसोफर होना चाहिए, यानी उसका जो नेचर है वो कैसा होना चाहिए? तो एक philosopher-kings का नेचर होना चाहिए। अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो plato किसकी बात करते हैं? तो plato बात करते हैं एब्सोल्यूट मोनार्की की। सेकंड फीचर में अगर हम आए तो the spirit of justice is supreme, यानी plato किसको सुप्रीम मानते हैं? तो जस्टिस को सुप्रीम मानते हैं। plato का कहना है कि जस्टिस इज एवरीथिंग, और जस्टिस कहां शुरू होती है? एक इंडिविजुअल के अंदर से ही शुरू होती है। जब वह यह आइडेंटिफिकेशन करता है कि उसके अंदर कौन सा एट्रीब्यूट्स है, और जब यह आइडेंटिफिकेशन हो जाता है तो वहीं से जस्टिस की शुरुआत होती है। फिर सेकंड लेवल पे जब वो यह तय करता है कि जो मेरा एट्रीब्यूट्स है उसी के अनुसार मैं क्लास में जाऊंगा, यहां पर जस्टिस एस्टैब्लिश होती है। फिर जस्टिस कहां एस्टैब्लिश होती है कि जिस क्लास में हूं मैं उसी क्लास का काम करूंगा, किसी और क्लास में मैं इंटरफेयर नहीं करूंगा। तो यहां पर जस्टिस एस्टैब्लिश होती है। यानी कि plato का जो जस्टिस है वो हर एक लेवल पे काम करता है। और कहा जाता है कि plato का जो जस्टिस है वो इंटरनल जस्टिस है। यानी कि plato कहते हैं कि आप अपने एट्रीब्यूट्स को आइडेंटिफाई करो कि आपके अंदर क्या है, आपके अंदर रीजन है, आपके अंदर करेज है, या आपके अंदर appetite है। आपको इसकी जब पहचान हो जाएगी तो उसी के अनुसार आपका क्लास बनेगा और जिस क्लास में हो उसी क्लास का आप वर्क करोगे। तो यहां पर plato कहते हैं the spirit of justice is supreme. Third level पे plato आते हैं। plato कहते हैं society was divided into three class. Next slide में हमने पढ़ा था कि सोसाइटी किसमें डिवाइड है, थ्री क्लास में है। कौन कौन से क्लास है? तो रूलिंग क्लास है, मिलिट्री क्लास है और प्रोडक्टिव क्लास है। और ये क्लास किससे बने हैं? तो थ्री एट्रीब्यूट्स ऑफ इंडिविजुअल। तो ये क्लास बने और ये किसमें डिवाइड है? तो स्टेट डिवाइड है थ्री क्लास में। एंड फोर्थ पे plato कहते हैं कि जो जिस क्लास का हो वो उसी क्लास का वर्क करे, यानी फंक्शनल स्पेशलाइजेशंस। यानी अगर आप रूलिंग क्लास में हो तो रूलिंग क्लास का ही काम करो, यदि आप मिलिट्री क्लास में हो तो मिलिट्री क्लास का ही काम करो, यदि आप प्रोडक्टिव क्लास में हो तो प्रोडक्टिव क्लास का ही काम करो, यानी जिस क्लास में आप हो उसी क्लास का वर्क करो। इसको कहते हैं फंक्शनल स्पेशलाइजेशन। और कहते हैं कि किसी दूसरे के क्लास में इंटरफेयर ना करो, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ नॉन इंटरफेरेंस, अहस्तक्षेप की नीति, यानी जिस क्लास के लिए आप बने हो उसी क्लास का काम करो। जैसे गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि स्वधर्मो निधनम श्रेय पर धर्मो भयावह, अपने धर्म में मर जाना उचित है दूसरे के धर्म में हस्तक्षेप करने का। तो उसको अगर हम कंपेयर करें plato से, तो वहां पर भी यही बात कही गई कि जिस क्लास में आप रहो उसी क्लास के वर्क को आप परफॉर्म करो, किसी दूसरे के क्लास के वर्क में आप इंटरफेयर ना करो, यानी फंक्शनल स्पेशलाइजेशन। फिफ्थ पॉइंट पे अगर हम देखें plato के आइडियल स्टेट को, तो यहां है कि the ruler, the ruler and soldiers should live under the system of communism of property. अगर हम मॉडर्न वर्ल्ड में देखें तो कम्युनिज्म की शुरुआत कार्ल मार्क्स से मानी जाती है, लेकिन Plato was the ancient communist. और वो क्यों थे? क्योंकि वो भी बात करते थे कि जो प्रॉपर्टी हो वो रूलर और सोल्जर्स के पास ना हो, यानी जरूरत से ज्यादा प्रॉपर्टी रखने का अधिकार उनको न मिले, क्योंकि जब प्रॉपर्टी रखेगा व्यक्ति तो उसके अंदर डिजायर उत्पन्न होगा, तो डिजायर जब उत्पन्न हो गया तो उसका क्लास ही चेंज हो गया और वो वेलफेयर के काम नहीं कर पाएगा। दैट्स वाई plato कहते हैं कि जो रूलर्स हों और जो सोल्जर्स हों उनके पास प्रॉपर्टी न हो जरूरत से ज्यादा। तो ये फीचर है आइडल स्टेट का। नेक्स्ट आइडल स्टेट का फीचर देखें तो जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं plato, यानी मेन और वुमेन को सिमिलर रूप से देखते हैं, यानी जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं plato, और कहते हैं कि मेन और वुमेन को समान होना चाहिए, उनको एजुकेशन समान देना चाहिए, उनकी परवरिश समान होनी चाहिए। यानी plato जेंडर इक्वालिटी को मानते हैं, और क्या मानते हैं, कम्युनिज्म को मानते हैं, और क्या मानते हैं, फंक्शनल स्पेशलाइजेशन को मानते हैं, और क्या मानते हैं, थ्री क्लास को मानते हैं, और क्या मानते हैं तो जस्टिस को मानते हैं, और क्या मानते हैं तो philosopher-kings को मानते हैं। तो ये फीचर्स हैं उनके आइडियल स्टेट की। अब आइए plato के आइडियल स्टेट के क्रिटिसिज्म को समझते हैं। तो यहां पर हम देख सकते हैं कि plato के आइडियल स्टेट का क्या क्रिटिसिज्म है। तो बहुत ही ज्यादा थियोरेटिकल है। ऐसा क्रिटिसिज्म में कहा जाता है कि plato दिन में सपने देख रहा था, यानी डे का, डे में देखा हुआ ड्रीम था उसका कि इतना अच्छा हो जाएगा, सबके अपने अपने एट्रीब्यूट्स चुन लिए जाएंगे, आइडेंटिफाई हो जाएंगे, फिर क्लास बन जाएगा, सबको इक्वालिटी दे दी जाएगी। यानी एक बहुत ही थियोरेटिकल कंसेप्ट है, इसको प्रैक्टिकल रूप में अप्लाई करना कठिन है। दैट्स वाई कहा जाता है कि Plato's ideal states is an utopia, यानी एक यूटोपियन सोसाइटी है वो। यूटोपियन सोसाइटी का मतलब कि आइडियल बहुत ज्यादा है, आदर्शवाद इतना ज्यादा है कि उसको प्रैक्टिकल रूप से इंप्लीमेंट करना कठिन है। दैट्स वाई थियोरेटिकल कंसेप्ट ज्यादा दिखता है। और उसने कहा कि फंक्शनल स्पेशलाइजेशन, यानी उसने बोला कि जिसका जो एट्रीब्यूट्स हो वो चुने। तो हो सकता है किसी व्यक्ति में एक से ज्यादा एट्रीब्यूट्स हो, और हो सकता है वो एक से ज्यादा क्लास के काम करना जानता हो। तो फंक्शनल स्पेशलाइजेशन की थ्योरी कहीं ना कहीं plato के आइडियल स्टेट की सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है कि उसने एक बात दिया कि आप एक ही क्लास में रहोगे और वहीं का काम करोगे। तो फंक्शनल स्पेशलाइजेशन एक तरीके से plato के आइडियल स्टेट का क्रिटिसिज्म है। अगला हम देखें, एब्सोल्यूट मोनार्की बोला उसने, philosopher-kings की बात कही उसने, लेकिन एब्सोल्यूट मोनार्की क्या हमेशा अच्छा रहेगा? कभी ना कभी वो बिगड़ करके टिरैनी बन जाएगा। तो दैट्स वाई एब्सोल्यूट मोनार्की का कंसेप्ट भी सही नहीं माना गया। और किसी तरह का कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं की plato ने, किसी तरह से रूल्स एंड रेगुलेशन की बात नहीं की plato ने। तो इस तरह से plato का जो आइडियल स्टेट है वो एक आइडियल की तरह से ही देखा जाता है। तो ये उसके क्रिटिसिज्म है। इस तरह हमने plato के आइडियल स्टेट को समझा और उसके क्रिटिसिज्म को समझा, उसके फीचर को समझा। इस तरह से आई होप कि आपको plato का आइडियल स्टेट समझ में आ गया होगा। बने रहिए swastikaacademy के साथ। धन्यवाद।